हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं ये मैंने अभी फ्रीज़र से निकाली हुई है। आप देख रहे हैं ये बिल्कुल अभी एकदम से मैंने फ्रीज़र से निकाली थी। ये कम से कम ये honey की बॉटल जो है ये चार दिन चार दिन से फ्रीज़र में है। तो honey की एक प्रॉपर्टी होती है कि ये फ्रीज़ नहीं होता है। आप उसको चार दिन रखो, पाँच दिन रखो, पाँच साल रखो। तो मैं देखता हूँ ये honey हमारा फ्रीज़ हुआ है कि नहीं हुआ है। ये देखिए, ये अभी अभी मैंने निकाली है फ्रीज़र से चार दिन के बाद। तो जो रियल honey होता है वो फ्रीज़ नहीं होता है। आप देख सकते हैं कितना डेंस है, कितना थिक है ये, पर ये फ्रीज़ नहीं हुआ है। अगर इसमें अडल्ट्रेशन हो या पानी हो तो ये फ्रीज़ हो जाएगा। ये रियल honey की एक प्रॉपर्टी होती है। और जहाँ तक इसकी डेंसिटी की बात आती है, इसकी विस्कोसिटी की बात आती है, तो जो इसकी डेंसिटी होती है वो टेम्परेचर पर बहुत डिपेंड करता है। जैसे जैसे गर्मी आएगी ये पतला हो जाएगा और जैसे ठंडी रहेगी तो ये थोड़ा पेस्ट की शक्ल में आ जाएगा।
तो फ्रेंड्स, आपने ये वीडियो देखा कि बेसिकली honey की एक प्रॉपर्टी है कि वो फ्रीज़ नहीं होता। अगर आप उसको फ्रीज़र में भी रखते हैं, वो एक साल दो साल भी आप फ्रीज़र में रखें वो फ्रीज़ नहीं होगा। ये उसकी प्रॉपर्टी है। अगर उसमें पानी या adulterated चीज़ें होंगी तो वो फ्रीज़ होगा, एक चीज़। और जो डेंसिटी ऑफ honey होती है, जो इसकी थिकनेस होती है, वो डिपेंड करती है टेम्परेचर पे। जितना टेम्परेचर ज़्यादा होगा उतनी इसकी डेंसिटी विस्कोसिटी कम होगी और उतना ये पतला होगा, और जितना टेम्परेचर कम होगा उतना ये थिक शेप ले लेता है। और तीसरी बात जो क्रिस्टलाइजेशन की है, तो क्रिस्टलाइजेशन एक नेचुरल फिनोमिना है, इसका honey की प्योरिटी से कोई ताल्लुक नहीं है। अगर आपका honey क्रिस्टलाइज हो रहा है तो आप ये नहीं समझें कि ये honey फेक है, वो honey बिल्कुल प्योर हो सकता है, रियल हो सकता है, पर क्रिस्टलाइजेशन होती है, एक नेचुरल फिनोमिना है। Thank you for watching the video friends, thank you so much.